संख्या 9 के संस्क्रिट प्रयूप के साथारन और पूरनार्थक स्वरूपों के बारे में जान रहे हैं और साथ ही कर रहे हैं संख्याओं के इन स्वरूपों के साथ कुछ वाक्यों का अभ्यास भी तो आज इस क्रम को आगे बढ़ाते हुए संख्या 9 के संस्कृत प्रयोगों को उसके साधारन स्वरूप के साथ अच्छे तरीके से जान लेते हैं संख्या 9 के लिए संस्कृत में हम साधारन रूप से कहते हैं नवव और यहाँ ध्यान दिजिए कि नव यह शब्द संस्कृत वांग में में एक बार आपको नए के अर्थ में भी प्रयोगत में लेगा यह बस ऐसे ही समानता है जैसे कनक कनक ते सोगुनी मादक ता अधिकाय जैसे प्रयोगों में कनक इस एक शब्द के दो अर्थों को आप जानते हैं यानि कनक का एक अर्थ सोना या स्वर्ण और कनक का दूसरा अर्थ धदूरा यह माना जाता है तो बैस ऐसे ही यहाँ नव शब्द के दो अर्थ होते हैं अर्थात एक नया और जी हाँ क्योंकि हम इस समय बात कर रहे हैं संख्याओं की तो नव का अर्थ नया यह न समझकर संख्या नौ यह ही समझना है तो इस 9 शब्द के पुलिंग, स्त्रे लिंग और नपुनसक लिंग स्वरूपों में कोई परिवर्तन नहीं होता अर्थाथ सभी लिंगों में 9 के लिए संस्पित शब्द होगा 9 यहां यह स्मरंड रखले कि संख्या एक हमेशा एक वचन में होता है जबकि संख्या 2 का हमेशा द्वी वचन में ही प्रयोग होता है जबकि संख्या 3 और उसके बाद की अन्य संख्याएं सामान्य रूप से बहु वचन में ही प्रयोगत हुआ करती है हमने सामानी रूप से इसलिए कहा क्योंकि संख्या 3 के बाद यानि बहुवचन के रूप में समझी जाने वाली ऐसी कई संख्याएं हैं जिनका संस्क्रित में बहुवचन के अतिरिक्त एक वचन में भी प्रयोग दिख जाया करता है इस बारे में भी हम आपको यथा समय उन संख्याओं के क्रम के समय बताएंगे तो अभी हमें यह स्मरण रखना है कि संख्या 3 के बाद की संख्याएं साधारन रूप से बहुवचन में ही प्रयोगत हुआ करती है अतह संख्या 9 भी संस्कृत में नव इस साधारन स्वरूप के साथ बहुवचन में ही प्रयोगत हुआ करती है यह स्वष्ट हुआ इस तथ्य को जान लेने के बाद आईए तीनों ही लिंगों में एक समान स्वरूप वाले नव शब्द का कुछ वाक्यों के साथ प्रयोग कर लेते हैं सबसे पहले कर लेते हैं नव इस संख्या का पुलिंग में वाक्य प्रयोग देखिए हम हिंदी में कहते हैं जोतिश शास्त्र में नौ ग्रह स्वीकारे जाते हैं इसे संस्कृत में कहेंगे जोतिश शास्त्रे नव ग्रह स्वीक्रियंते इसी तरह हम हिंदी में यदि कहेंगे कि कार्याले में नौ लिपिक या टाइपिस्ट हैं तो संस्कृत में इसका वाक्य प्रयोग होगा कार्या यहां नव ग्रह और नव लिपिकाह जैसे उदाहरणों में ग्रह और लिपिक ये दो पुलिंग शब्द हैं और इन शब्दों के पहले नौ इस संख्या का जो प्रयोग हुआ है वह भी पुलिंग का ही कहलाएगा यहां में विशेश रूप से ध्यान में रखना है अब नौ इस संख्या का वाक्यप्रयोग स्तिलिंग में कर लेते हैं जैसे ही हिंदी में हम कहें कि मेरे मित्र के पास नौ कलमे हैं तो इसे संस्क्रिट में कहेंगे ममा मित्रस्या पार्श्वे नव लेखन्यह संधी यहां नवकंकण आहा और नवलेखन्यह जैसे उदाहरणों में कंकण और लेखनी ये दो स्ट्रेलिंग शब्द हैं और इन शब्दों के पहले नौ इससंख्या का जो प्रयोग हुआ है वह भी स्ट् पहले राजदर्बार में नौ रत्न हुआ करते थे। इसे ही संस्कृत में कहेंगे पूर्वम राजसभायाम नव रत्नानी भवन्ति स्मा। राजदर्बार में नौ रत्न इसका आशय आप सभी समझी चुके होंगे जहां नौ रत्न नौ विशेश गुणी व्यक्तियों के लिए प्रयोग किया जाता रहा है। राहुल सांकृत्यायन की नौ पुस्तकें मेरे पास हैं। इसे संस्कृत में कहेंगे राहुल सांकृत्यायनस्या नव पुस्तकानी ममपार्श्वे संति। यहां नव रत्नानी और नव पुस्तकानी जैसे उदाहरणों में रत्न और पुस्तक ये दो नपुनसक लिंग शब्द हैं। और इन शब्दों के पहले नौ इस संक्या का जो प्रयोग हुआ है वह भी नपुनसक लिंग का ही कहलाएगा। यह हमें विशेश रूप से ध्य नार्थक शब्दों के संस्क्रित स्वरूप के बारे में। तब तक के लिए मुझे दीजी अनुमती नमो नमाहा।